जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस प्लेटफॉर्म पर। आज मैं लेकर आया हूं Army gd exam के अंदर आने वाले जीके, साइंस, मैथ और रीजनिंग के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों का एक model paper, जिसके अंदर हम पूरे 50 क्वेश्चन लाए हैं। तो अगर आप भी इंडियन आर्मी के एग्जाम की तैयारी करते हो तो ये पेपर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप नए हमारे यूट्यूब चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब करना, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना। तो चलिए शुरू करते हैं। अपना पहला पार्ट है सामान्य ज्ञान का, और सामान्य ज्ञान का पहला क्वेश्चन है कि ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित होने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? चार ऑप्शन दे रखे हैं, देविका रानी, अमृता देवी, आशा भोसले या फिर आशापूर्णा देवी। ठीक है, तो ज्ञानपीठ पुरस्कार जो साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है और इस पुरस्कार से सम्मानित होने वाली जो पहली भारतीय महिला थी वो थी Ashapurna Devi. Option number D अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, जबकि देविका रानी दादा साहब फाल्के पुरस्कार पाने वाली पहली भारतीय महिला अभिनेत्री थी। अगला क्वेश्चन अपना कि शिक्षक दिवस प्रतिवर्ष किस तिथि को मनाया जाता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, 5 सितंबर, 27 सितंबर, 8 सितंबर या फिर 16 अक्टूबर। ठीक है, तो राष्ट्रीय जो शिक्षक दिवस है, भारत का जो शिक्षक दिवस है वो प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो ऑप्शन नंबर ए अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा 5 सितंबर को। ठीक है, और ये भारत के पूर्व राष्ट्रपति और पहले उपराष्ट्रपति डॉक्टर एस राधाकृष्णन की जन्म दिवस पर मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन अपना कि निम्नलिखित में से भारतीय नेपोलियन किसे माना जाता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, चंद्रगुप्त मौर्य, समुद्रगुप्त, अशोक या फिर हर्षवर्धन। ठीक है, तो भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा समुद्रगुप्त को। अगला क्वेश्चन अपना कि विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान केबुल लामजाओ किस राज्य में स्थित है? ठीक है, ये दुनिया का एकमात्र है ऐसा राष्ट्रीय उद्यान है जो तैरता हुआ है। ठीक है, चार ऑप्शन दे रखे हैं, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम या फिर मणिपुर। ठीक है, तो केबुल लामजाओ किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन नंबर डी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा मणिपुर के अंदर। अगला क्वेश्चन अपना कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख का वह हिस्सा जिस पर चीन का अधिकार है क्या कहलाता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, गिलगित क्षेत्र, छोमोरारी क्षेत्र, सियाचिन क्षेत्र या फिर अक्साई चीन। ठीक है, तो जम्मू कश्मीर में और लद्दाख के अंदर कुछ हिस्सा है जो भारत का है लेकिन वो चाइना के अधिकार में है, तो उस हिस्से को क्या कहा जाता है? तो ऑप्शन नंबर डी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा अक्साई चीन। ठीक है, और ध्यान रखना अक्साई चीन और भारत के बीच में जो रेखा है उसको बोलते हैं एल ए सी। ठीक है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। जबकि भारत और पाकिस्तान, ठीक है, भारत का कुछ हिस्सा है जो पाकिस्तान के कब्जे में है, उस हिस्से को बोलते हैं पी ओ के। ठीक है, पाक ऑक्यूपाइड ऑक्यूपाइड कश्मीर। ठीक है, और भारत और पाकिस्तान के बीच जो लाइन है उसको बोलते हैं एल ए एल ओ सी। ठीक है, लाइन ऑफ कंट्रोल।
अगला क्वेश्चन अपना कि भारत के किस राज्य में विश्व का सबसे बड़ा थोरियम का भंडार है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश या फिर असम। ठीक है, तो भारत में विश्व का सबसे बड़ा जो थोरियम भंडार है वो किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन नंबर ए अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, केरल के अंदर। अगला क्वेश्चन अपना कि अगर आप राज्यसभा का सदस्य बनना चाहते हो तो आपकी न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? चार ऑप्शन दे रखे हैं, 21 वर्ष, 25 वर्ष, 30 वर्ष या फिर 35 वर्ष। ठीक है, तो अगर राज्यसभा, ठीक है, संसद का ये सदन है, अगर इसका आप सदस्य बनना चाहते हो तो आपकी जो न्यूनतम आयु है वो कम से कम 30 वर्ष होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर सी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। और वर्तमान समय में 250 कुल संसद में राज्यसभा के सदस्यों की संख्या है और इसमें से 245, ठीक है, 245 ही वर्तमान समय के अंदर है जिनका इलेक्शन होता है। अगला क्वेश्चन है अपना कि कामायनी पुस्तक के लेखक कौन है या कामायनी किस लेखक की कृति है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, सुमित्रा नंदन पंत, जयशंकर प्रसाद, रामधारी सिंह दिनकर या फिर महादेवी वर्मा। ठीक है, तो इनमें से कामायनी पुस्तक किसने लिखी थी? ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, जयशंकर प्रसाद ने। अगला क्वेश्चन अपना कि प्रसिद्ध पर्वतीय क्षेत्र माउंट आबू किस राज्य में स्थित है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, तमिलनाडु, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड या फिर राजस्थान। ठीक है, तो माउंट आबू जो एक फेमस हिल स्टेशन है और ये किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन नंबर डी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, राजस्थान में। अगला क्वेश्चन अपना कि महावीर जैन की मृत्यु किस नगर में हुई थी? चार ऑप्शन दे रखे हैं, कुंडग्राम, राजगीर, पावापुरी या फिर कुशीनगर। ठीक है, तो महावीर जैन की जो मृत्यु है वो चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व के अंदर हुई थी और कहाँ पर हुई थी? पावापुरी के अंदर। ऑप्शन नंबर सी अपना करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन अपना कि म्यांमार की मुद्रा क्या है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, बहत, क्यात, रुपया या फिर पीसो। ठीक है, तो इनमें से कौन सा मुद्रा है जो म्यांमार में चलती है? तो ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्यात। ठीक है, जबकि जो बहत दे रखा है ये थाईलैंड की मुद्रा है। ठीक है, रुपया भारत की, पाकिस्तान, श्रीलंका और नेपाल, ठीक है, इन चार पांच देशों में चलती है। और जो पीसो है ये लैटिन अमेरिकी देश है जिसके अंदर मैक्सिको, उरुग्वे, चिली, ठीक है, कंबोडिया, इन देशों के अंदर ये मुद्रा चलती है। अगला क्वेश्चन अपना कि सिंध का युद्ध कब हुआ था? चार ऑप्शन दे रखे हैं, 521 ईस्वी, 788 ईस्वी, 712 ईस्वी या फिर छः सौ तिरसठ ईस्वी। ठीक है, तो सिंध का युद्ध हुआ था 712 ईस्वी में जब मोहम्मद बिन कासिम भारत आया था। ठीक है, और ये युद्ध हुआ था मोहम्मद बिन कासिम और राजा दाहिर के बीच।
अगला क्वेश्चन अपना कि किस ग्रह को छल्लों वाला ग्रह कहा जाता है या वल्लियों वाला ग्रह कहा जाता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, बुध, शनि, मंगल या बृहस्पति। ठीक है, तो किस ग्रह के चारों तरफ इस तरीके से छल्ले हैं? तो ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, शनि ग्रह के। ठीक है, और शनि ग्रह के टोटल ऐसे दस छल्ले हैं। अगला क्वेश्चन अपना कि धरातल पर एक डिग्री अक्षांश की दूरी निम्न में से किसके बराबर होगी? चार ऑप्शन दे रखे हैं, ग्यारह किलोमीटर, एक सौ ग्यारह किलोमीटर, इक्कीस किलोमीटर या फिर एक सौ एक किलोमीटर। ठीक है, तो एक डिग्री अक्षांश बराबर होता है एक सौ ग्यारह किलोमीटर। ठीक है, और इसको तय करने में पृथ्वी पर चार मिनट लगते हैं। ठीक है, पृथ्वी चार मिनट के अंदर एक डिग्री घूमती है और उस समय में वो एक सौ ग्यारह किलोमीटर की दूरी तय करती है। तो ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन अपना है कि निम्न में से किस क्रांति को अक्टूबर क्रांति कहा जाता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, रूसी क्रांति, इंग्लैंड की क्रांति, अमेरिकी क्रांति या फिर फ्रांसीसी क्रांति। ठीक है, तो इनमें से किस क्रांति को अक्टूबर क्रांति के नाम से जाना जाता है? ऑप्शन नंबर ए अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, रूसी क्रांति जो उन्नीस सौ सत्रह में हुई थी और इसका नेतृत्व किया था लेनिन ने। ठीक है, तो रूसी क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? लेनिन को। और ध्यान रखना, इसको बोल्शेविक क्रांति भी कहा जाता है। ठीक है, अब आप मेरे को कमेंट में बताएंगे कि ये जो फ्रांस की क्रांति है, फ्रांसीसी क्रांति, ये किस सन में हुई थी? ठीक है, इसका आंसर आप मेरे को कमेंट बॉक्स के अंदर देंगे। सेकंड पार्ट है अपना साइंस का, और साइंस का क्वेश्चन नंबर सोलह है कि हास्य गैस कौन सी है, लाफिंग गैस कौन सी है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, nitrous oxide, carbon monoxide, sulphur dioxide या फिर हाइड्रोजन पेरोक्साइड। तो इनमें से कौन सी गैस को लाफिंग गैस या हास्य गैस कहा जाता है, जिसको हंसाने के लिए यूज़ करते हैं या फिर जिसको अगर हम सूंघ लेते हैं तो हंसना आता है। ठीक है, तो नाइट्रस ऑक्साइड यानी एन टू ओ, जिसका फॉर्मूला है एन टू ओ, को हास्य गैस या लाफिंग गैस कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए अपना राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन अपना कि वे पदार्थ जो जानवरों में खाल, मांसपेशियों, बाल और नाखून बनाते हैं क्या कहलाता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा या फिर विटामिन। ठीक है, तो जानवरों के जो बाल होते हैं, खाल होती है, नाखून, ये सब किसके बने होते हैं? ऑप्शन नंबर ए अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, प्रोटीन के। और किस प्रोटीन के बने होते हैं? कीरेटिन नामक प्रोटीन के। अगला क्वेश्चन अपना कि निम्न में से ध्वनि की चाल सबसे कम होगी। चार ऑप्शन दे रखे हैं, जमीन पर, समुद्र में, अंतरिक्ष में या फिर कांच में। ठीक है, तो देखो ध्वनि की जो चाल है वो सबसे कम किसमें होती है या नहीं होती, बिल्कुल ही नहीं होती है, निर्वात के अंदर। ठीक है, और यहाँ पर इन चारों में से निर्वात कहाँ पर होता है? अंतरिक्ष में। तो ऑप्शन नंबर सी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा कि सबसे कम होगी अंतरिक्ष में।
नेक्स्ट क्वेश्चन अपना कि प्रकाश संश्लेषण किस रंग में अधिकतम होता है, यानी प्रकाश संश्लेषण की जो क्रिया है वो सबसे ज़्यादा किस रंग में होती है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, सफ़ेद रोशनी, लाल रोशनी, हरी रोशनी या फिर नीली रोशनी। ठीक है, तो प्रकाश संश्लेषण जो पेड़ पौधों के खाना बनाने की प्रक्रिया होती है और ये सबसे ज़्यादा लाल रंग के प्रकाश में होती है। ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना कि मानव शरीर में रक्त का थक्का किस विटामिन से बनता है। ठीक है, यानी रक्त का थक्का बनने में किस कौन सा विटामिन सहायक है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, vitamin K, vitamin D, vitamin E या फिर विटामिन सी। ठीक है, तो ब्लड क्लॉट के लिए कौन सा विटामिन सहायक है, तो ऑप्शन नंबर ए अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, विटामिन के। अगला क्वेश्चन अपना कि चांदी का परमाणु क्रमांक कितना है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, अट्ठावन, छिहत्तर, उन्यासी या फिर सैंतालीस। ठीक है, तो चांदी का जो परमाणु क्रमांक है वो है forty seven, option number D अपना राइट आंसर हो जाएगा। जबकि चांदी का जो संकेत है वो है एजी। ठीक है, विज्ञान की भाषा में चांदी को अर्जेंटाइन कहा जाता है। अगला क्वेश्चन अपना कि निम्न में से कौन एक गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस या फिर सौर ऊर्जा। ठीक है, तो इनमें से एक गैर परंपरागत ऊर्जा का स्रोत क्या है? ऑप्शन नंबर डी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, सौर ऊर्जा। जबकि कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस ये तीनों ही ऊर्जा के परंपरागत स्रोत है। अगला क्वेश्चन अपना कि 100 डिग्री सेल्सियस कितने फ़ारेनहाइट के बराबर है। देखो सेल्सियस से हमें फ़ारेनहाइट पता करना है तो इसके लिए एक फॉर्मूला आता है F minus thirty two divide nine बराबर सी अपॉन फाइव। ठीक है, इससे हम निकाल सकते हैं। तो एफ फ़ारेनहाइट हमें पता करना है, minus thirty two divide nine बराबर सेल्सियस दे रखा है हंड्रेड डिग्री सेल्सियस डिवाइड पाँच। ठीक है, पाँच का भाग इसमें जाता है बीस बार और इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो एफ माइनस बत्तीस बराबर हो जाएगा नौ दूना अठारह एक सौ अस्सी, ये माइनस का इधर आएगा तो प्लस का बत्तीस हो जाएगा। तो एफ की वैल्यू कितनी आई फ़ारेनहाइट की, एक सौ अस्सी और बत्तीस होता है दो सौ बारह फ़ारेनहाइट। ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है अपना कि आरडीएक्स क्या है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, कीटनाशक, विस्फोटक, कवकनाशक या फिर एक खरपतवार नाशक। ठीक है, तो इनमें से आरडीएक्स क्या है, ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये एक विस्फोटक है। ठीक है, और आरडीएक्स की फुल फॉर्म होती है research department explosive. Next question अपना कि सोडा वाटर बनाने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड या फिर हाइड्रोजन। ठीक है, तो सोडा वाटर बनाने के लिए किस गैस का प्रयोग करते हैं, सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड का। ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना कि पृथ्वी पर उपलब्ध सबसे कठोर पदार्थ कौन सा है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, सोना, लोहा, हीरा या फिर प्लेटिनम। ठीक है, तो पृथ्वी पर जो उपलब्ध अब तक का जो सबसे कठोर पदार्थ है वो है हीरा। ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना कि वहल किस वर्ग का प्राणी है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, मत्स्य, स्तनपायी, सरीसृप या फिर उभयचर। ठीक है, तो वहल जो है वो एक स्तनपायी प्राणी है, मैमल्स से। ठीक है, और मनुष्य भी मैमल्स की श्रेणी में आता है और वहल भले ही एक मछली है लेकिन वो एक स्तनधारी है। और स्तनधारी किसको बोलते हैं? ऐसे जीव जो बच्चे पैदा करता है और अपने बच्चों को दूध पिलाता है। अगला क्वेश्चन अपना कि दूध का पीएच मान कितना होता है? ठीक है, चार ऑप्शन दे रखे हैं, 5.3, 2.8, 7.4 या फिर 6.4। ठीक है, तो दूध की जो पीएच वैल्यू होती है, पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन होता है 6.4 से 6.6 तक। ठीक है, तो यहाँ पर देखो 6.4 दे रखा है तो डी ऑप्शन अपना राइट आंसर हो जाएगा, जबकि 7.4 है ये अपने ब्लड की, ठीक है, खून की पीएच वैल्यू होती है। अगला क्वेश्चन अपना कि सूक्ष्म जीवों को देखने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, सूक्ष्मदर्शी, दूरबीन, दूरदर्शक या इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो सूक्ष्म जीव जो माइक्रोब्स होते हैं उनको देखने के लिए माइक्रोस्कोप का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए अपना राइट आंसर होगा, जिसको Hindi में बोलते हैं सूक्ष्मदर्शी। ठीक है, जबकि दूरबीन का प्रयोग जो कम दूरी में लेकिन दूर की वस्तु है उनको देखने के लिए दूरबीन का प्रयोग किया जाता है, जबकि दूरदर्शक ये एक जो आकाशीय पिंड होते हैं उनको देखने के लिए दूरदर्शक का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन अपना कि मानव शरीर की सबसे लंबी पेशी या मांसपेशी कौन सी है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, स्टेपीडियस, डेल्टाइड, ग्लूटस मैक्सिमस या फिर सार्टोरियस। ठीक है, तो इनमें से मानव शरीर की जो सबसे लंबी पेशी है वो है ऑप्शन नंबर डी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा सार्टोरियस। ठीक है, और ये जो फीमर हड्डी होती है, ठीक है, उसके जॉइंट में पाई जाती है। जबकि सबसे छोटी अगर मांसपेशी का अगर सवाल पूछे तो सबसे छोटी मांसपेशी होगी स्टेपीडियस, जो कान के अंदर पाई जाती है। ठीक है, और सबसे जो छोटी हड्डी होती है स्टेपिस, उसी के साथ होती है। ठीक है, और जबकि अगर सबसे बड़ी मांसपेशी की बात करें, शरीर की जो सबसे बड़ी मांसपेशी है वो है ग्लूटस मैक्सिमस। थर्ड पार्ट है अपना मैथ का, और मैथ का क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है कि पाँच हज़ार रुपये का नौ प्रतिशत वार्षिक दर से कितने समय का मिश्र धन छः हज़ार तीन सौ पचास रुपये हो जाएगा। ठीक है, देखो यहाँ पर फॉर्मूला ये है अपने पास, P into T into R upon hundred बराबर होता है एस आई. ठीक है, तो यहाँ पर देखो मूलधन दे रखा है पाँच हज़ार रुपये, तो पी के नीचे लिख दो पाँच हज़ार। टाइम नहीं मालूम है, दर नौ परसेंट दे रखी है तो नौ बटा सौ बराबर देखो एस आई, यानी हमें ब्याज पता नहीं है लेकिन मिश्रधन पता है कितना है उसका छः हज़ार तीन सौ पचास। तो अगर मूलधन पाँच हज़ार है और मिश्रधन छः हज़ार तीन सौ पचास है तो इसको माइनस कर दो छः हज़ार तीन सौ पचास को पाँच हज़ार में से, ठीक है। तो बच रहा है अपने पास तेरह सौ पचास, ये तेरह सौ पचास रुपये ब्याज है, इसको बराबर में लिख दो तेरह सौ पचास, ठीक है। देखो यहाँ दो जीरो से ये दो जीरो कट गया, पचास और नौ दोनों गुणा में कहाँ चले जाएंगे, भाग में, तो टी बराबर हो जाएगा तेरह सौ पचास बटा पचास इंटू नौ, ठीक है। जीरो से जीरो कट गया, पाँच का भाग एक सौ पैंतीस में जाता है, पाँच दूना दस, पाँच सात पैंतीस, सत्ताईस बार, ठीक है। और नौ का भाग सत्ताईस में तीन बार, तो टाइम क्या हो जाएगा, तीन साल। ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन अपना कि पांच अंकों की सबसे बड़ी और चार अंकों की सबसे छोटी संख्या का योग क्या होगा, ठीक है। देखो पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होती है, निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे, और चार अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या होती है, एक हज़ार, ठीक है। तो इन दोनों का अगर योग की बात करें, दोनों को जोड़ दो, ठीक है, एक हज़ार इसके अंदर जोड़ दो, दिया हो जाएगा nine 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 zero ten, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, एक लाख नौ सौ निन्यानवे। ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन अपना है कि किसी पहिए की त्रिज्या 21 सेंटीमीटर है तो 528 मीटर की दूरी तय करने में इसको कितने चक्कर लगाने पड़ेंगे। देखो त्रिज्या देर की एक वृत्त है और इसकी त्रिज्या है 21 सेंटीमीटर, तो सबसे पहले हमें एक चक्कर निकालना है और एक चक्कर हमेशा क्या होती है उसकी परिधि, ठीक है। और वृत्त की परिधि क्या होती है, टू पाई आर, क्योंकि पहिया वर्ताकार होता है, तो दो की जगह दो, पाई की वैल्यू बाईस बटा सात इंटू आर है इक्कीस, सात या इक्कीस, जो बाकी बचा उसको गुणा कर दो, तो बाईस दूना चौवालीस और चौवालीस को अगर हम तीन से गुणा करेंगे तो क्या आएगा, एक सौ बत्तीस सेंटीमीटर, यानी वो एक चक्कर में कितना जा रहा है, एक सौ बत्तीस सेंटीमीटर। तो बताओ पाँच सौ अट्ठाईस मीटर जाने में कितने चक्कर लगाएगा। तो देखो यहाँ जब वो चक्कर लगाता है एक, तब दूरी तय करता है एक सौ बत्तीस सेंटीमीटर, तो अगर वो पाँच सौ अट्ठाईस मीटर की दूरी तय करेगा तब कितने चक्कर लगाएगा, एक्स। देखो यहाँ ऊपर सेंटीमीटर है और नीचे मीटर है, तो क्या करेंगे, बराबर करने के लिए मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर दो, और एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होता है तो इसको सौ से गुणा कर दो और क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, तो एक सौ बत्तीस एक्स बराबर हो जाएगा पाँच सौ अट्ठाईस डबल ज़ीरो, ठीक है। ये गुणा में कहाँ चला जाएगा, भाग के अंदर, जो कट रहा है उसको काट दो, ठीक है। तो देखो यहाँ पर सीधा सीधा एक सौ बत्तीस का भाग पाँच सौ अट्ठाईस में चार बार जाता है और दो जीरो का दो जीरो, तो कुल चार सौ चक्कर लगाएगा। ऑप्शन नंबर ए अपना राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन अपना है कि तीन संख्या क्रम से चार अनुपात पाँच अनुपात छः के अनुपात में और उनका औसत पच्चीस है, ठीक है। देखो ये पहली संख्या है, ये दूसरी है और ये तीसरी है, जिनका अनुपात क्या है, चार अनुपात पाँच अनुपात छः। तो इसको चार एक्स मान लेते हैं, इसको पाँच एक्स और इसको छः एक्स, ठीक है। इनका औसत पच्चीस है। देखो संख्या कितनी है, एक दो और तीन, और औसत पच्चीस है, तो उनका योग क्या हो जाएगा, संख्या को अगर हम औसत से गुणा करते हैं तो हमेशा उनका योग आता है, ठीक है। तो तीन संख्या है और औसत पच्चीस है तो योग क्या हो जाएगा, पचहत्तर, यानी इन तीनों का योग कितना है, पचहत्तर। अब योग करने पर तीनों को जोड़ने पर पचहत्तर आना चाहिए, ठीक है। तो पाँच और चार नौ और छः पंद्रह एक्स बराबर पचहत्तर, ये पंद्रह गुणा में कहाँ चला जाएगा? भाग के अंदर, और पंद्रह का भाग पचहत्तर में पाँच बार। एक्स की वैल्यू पाँच आई, पाँच को तीनों से गुणा कर दो तो ये हो जाएगा पाँच चौक बीस, पच्चीस पच्चीस और पाँच छः तीस, यानी वास्तव में वो संख्या क्या है? बीस, पच्चीस और तीस। तो इसने पूछा सबसे बड़ी संख्या क्या होगी, तो सबसे बड़ी हो जाएगी तीस। ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है अपना कि यदि साइन बराबर है अंडररूट पाँच बटा तीन और कोस बराबर है एक बटा तीन तो टेन बराबर क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो टेन थीटा पूछा है, तो टेन थीटा बराबर क्या होता है? टेन थीटा बराबर होता है साइन थीटा बटा कॉस थीटा, ठीक है। ये होता है टेन थीटा का मान। तो साइन दे रखा अपने पास अंडर रूट पाँच बटा तीन और कॉस दे रखा है एक बटा तीन, ठीक है। देखो यहाँ रूट ये तीन से तीन कट गया, क्या बचा अपने पास? अंडर रूट पाँच बटा एक, ठीक है। और अंडर रूट पाँच में एक का भाग अंडर रूट पाँच बार ही जाता है, तो आंसर क्या होगा? अंडर रूट पाँच। ऑप्शन नंबर ए अपना राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है अपना कि दो संख्याएं आठ अनुपात पाँच के अनुपात में हैं, यदि बड़ी संख्या छोटी से सत्ताईस अधिक है तो दोनों संख्याओं का योग क्या होगा। देखो एक संख्या है अपने पास आठ और दूसरा है पाँच, तो इसको आठ एक्स मान लो, इसको पाँच एक्स मान लो। इसने कहा बड़ी संख्या छोटी से सत्ताईस अधिक है, जब अधिक की बात करें तो इन दोनों का जो अंतर है वो कितना है? सत्ताईस का, ठीक है। अब देखो आठ एक्स में से पाँच एक्स गया तो तीन एक्स बराबर सत्ताईस, तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी सत्ताईस बटा तीन यानी नौ, ठीक है। सत्ताईस में तीन का भाग जाता है नौ बार, तो एक्स का मान आया नौ। अब हमें इसने पूछा है कि दोनों संख्याओं का योग क्या होगा, तो पहले वो दोनों संख्या पता करते हैं। नौ को आठ से गुणा करेंगे तो आठ नौ बहत्तर और नौ को पाँच से गुणा करेंगे तो नौ पाँच जीरो पैंतालीस, ठीक है। और दोनों का योग पूछ रहा है, दोनों को जोड़ दो तो बहत्तर और पैंतालीस कितना होता है? एक सौ सत्रह। ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना कि आठ मीटर लंबे और छः मीटर चौड़े कमरे के फर्श को ढकने के लिए चार डेसीमीटर भुजा वर्गाकार है वाले कुल कितने टाइलों की आवश्यकता होगी, ठीक है। देखो एक छः बाई चार का एक कमरे का फर्श है और उसको ढकने के लिए हमें इसके अंदर टाइल लगानी है चार डेसीमीटर की, और टाइल जो है वर्गाकार है, ठीक है। इसकी साइज है चार डेसीमीटर और ये है आठ मीटर इंटू छः मीटर का, ठीक है। तो बताओ कुल कितनी टाइल लगेगी, तो हमें टाइलों की संख्या पता करनी है और टाइलों की संख्या कैसे निकालते हैं, जो फर्श का क्षेत्रफल है उसके अंदर भाग दे दो एक टाइल का या एक पत्थर का क्षेत्रफल का, ठीक है। अब देखो फर्श है आयताकार और आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई इंटू चौड़ाई, और जो टाइल लगी हुई है वो वर्गाकार और वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा इंटू भुजा, ठीक है। अब देखो इसकी भुजा है, लंबाई है आठ मीटर इंटू चौड़ाई है छः मीटर और इसकी भुजा है चार मीटर, चार डेसीमीटर, ठीक है। तो चार डेसीमीटर इंटू चार डेसीमीटर। अब देखो ऊपर मीटर है और नीचे डेसीमीटर है, तो हम क्या करेंगे, सबको डेसीमीटर में कन्वर्ट करेंगे, क्योंकि हमेशा बड़ी इकाई को छोटी इकाई में बदला जाता है। ध्यान रखना एक मीटर के अंदर दस डेसीमीटर होता है, ठीक है। तो आठ मीटर के अंदर कितना हो जाएगा, अस्सी डेसीमीटर, छः मीटर के अंदर साठ और नीचे ये चार इंटू चार डेसीमीटर में है। अब जो कट रहा है उसको काट दो, ठीक है। तो चार का भाग अस्सी में बीस बार और चार का भाग बीस में पाँच बार, ठीक है। और साठ को अगर हम पाँच से गुणा करेंगे तो छः पाँच जो तीस, जीरो का जीरो, यानी टोटल कितने पत्थर लगेंगे या कितनी टाइलें लगेगी, तीन सौ। ऑप्शन नंबर सी अपना करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना कि दो इंटू दो भाजक दो प्लस दो माइनस दो बराबर क्या होगा, ठीक है। बोडमास से क्वेश्चन है, ठीक है। देखो बोडमास में सबसे पहले क्या होता है, देखो कोष्टक और का तो है नहीं अपने पास, तो क्या होगा सबसे पहले भाग, ठीक है। और दो में दो का भाग कितनी बार जाता है, एक बार, बाकी सेम लिख दो, गुणा दो प्लस दो माइनस दो, ठीक है। अब गुणा होगा दो एक कम दो प्लस दो और माइनस दो, ठीक है। अब जोड़ेंगे तो दो और दो चार, और चार में से दो गया तो क्या बच रहा है, दो। ऑप्शन नंबर ए अपना राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है अपना कि यदि p five P square minus पच्चीस बराबर सौ तो पी का मान क्या होगा। समीकरण दे रखी है अपने पास फाइव पी स्क्वायर माइनस पच्चीस बराबर है सौ, ठीक है। देखो सबसे पहले ये माइनस का इधर आएगा तो प्लस का हो जाएगा, ठीक है, प्लस का पच्चीस, तो ये हो जाएगा अपने पास, और ये गुणा का कहाँ चला जाएगा भाग के अंदर, तो पी स्क्वायर बराबर हो जाएगा सौ और पच्चीस, एक सौ पच्चीस बटा पाँच, और पाँच का भाग एक सौ पच्चीस में जाता है पच्चीस बार, ठीक है। पी स्क्वायर बराबर पच्चीस है, स्क्वायर हटाएंगे रूट लग जाएगा, तो पी की वैल्यू कितनी आई, पाँच, तो ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अपना कि एक बैलगाड़ी नौ घंटे में 135 किलोमीटर की दूरी तय करती है तो बैलगाड़ी की चाल किलोमीटर प्रति घंटे में क्या होगी, यानी एक घंटे में कितना जाएगी वो, ठीक है। देखो अगर नौ घंटे में वो अगर 135 किलोमीटर जाती है तो बताओ एक घंटे में कितना जाएगी, एक्स, वजह गुणा कर दो तो नौ एक्स बराबर एक सौ पैंतीस, नौ गुणा में भाग में चला जाएगा और नौ का भाग एक सौ पैंतीस में जाता है पंद्रह बार, उसकी चाल होगी पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा। ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है अपना कि 1.5 और 2 का लेसे क्या होगा, लेसे मतलब एलसीएम पता करना है हमें, ठीक है। देखो अपने पास नंबर है 1.5 और 2, ठीक है। अब देखो अगर कोई संख्या पॉइंटों में हो तो उसका एलसीएम कैसे निकालते हैं, सबसे पहले हमें पॉइंटों की संख्या बराबर करनी है, यानी जिधर ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंटों के अंक है वो सबके बराबर करने हैं। तो यहाँ पर अगर 1.5 है यानी पॉइंट के बाद एक संख्या है तो इधर भी पॉइंट के बाद एक संख्या होनी चाहिए, तो इसको कर सकते हैं हम 1.5 और इधर ये हो जाएगा 2.0, एक संख्या कम से कम होनी चाहिए। अब दोनों का पॉइंट हटाते हैं तो ये हो जाएगा अपने पास पंद्रह बटा दस और ये हो जाएगा अपने पास बीस बटा दस, ठीक है। ध्यान रखना इसको काटना नहीं है। अब हमें इसका निकालना है एलसीएम, ठीक है। तो अगर कोई संख्या भिन्न में है और उसका अगर एलसीएम निकालने के लिए बात करें तो ध्यान रखना ऊपर की संख्या का एलसीएम और नीचे की संख्या का एचसीएफ निकलता है, ठीक है। तो देखो दस और दस का एचसीएफ तो दस ही होगा, और एलसीएम निकालते हैं पंद्रह और बीस का, ठीक है। तो पंद्रह और बीस का एलसीएम क्या होता है, देखो अगर पंद्रह और बीस का एलसीएम निकालेंगे तो आएगा साठ, ठीक है। अब जीरो से जीरो कट गया, क्या बचा अपने पास छः, ठीक है। तो एक पॉइंट पाँच और दो का एलसीएम क्या होगा छः, सी ऑप्शन अपना राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है अपना कि 80 लीटर में 20% पानी और बाकी बना हुआ दूध है, तो बताओ उसमें दूध की मात्रा कितनी है, ठीक है। देखो कुल है 80 लीटर और 80 में से अगर 20% पानी है, ठीक है, तो प्रतिशत का सवाल है तो हम कुल कितना मान लेते हैं एक बार 100, 100 में से पानी कितना है 20, तो दूध कितना होगा 80, ठीक है। और वास्तव में कुल कितना दे रखा है 80 लीटर, ठीक है। 80 लीटर मिश्रण में से 20% पानी है, तो देखो अगर 100 में से 80 अगर दूध है तो 80 में से कितना होगा एक्स, वजह गुणा कर दो इसको, तो एक्स बराबर हो जाएगा सौ, अस्सी इंटू अस्सी इंटू अस्सी बटा सौ, दो जीरो से ये दो जीरो कट गए, आठ को आठ से गुणा किया तो चौंसठ लीटर उसके अंदर टोटल पानी, दूध है। ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना कि दो पाइप ए और बी एक तालाब को 20 मिनट और 30 मिनट में भर देते हैं, तो बताओ दोनों पाइप को एक साथ खुला छोड़ दे तो तालाब कितने देर में भर जाएगा, ठीक है। देखो ए भरता है 20 मिनट के अंदर, बी भरता है 30 मिनट के अंदर, अगर दोनों को एक साथ खुला छोड़ दिया जाए तो तालाब को भरने में कितना समय लगेगा, ठीक है। तो सबसे पहले इनका एक मिनट का काम निकालते हैं, तो ए का एक मिनट का काम हो जाएगा एक बटा बीस और बी का हो जाएगा एक बटा तीस, और दोनों मिलकर करें, दोनों को जोड़ दो, जोड़ने के लिए एलसीएम लेते हैं तो बीस और तीस का एलसीएम क्या होता है साठ, ठीक है। बीस का साठ में तीन बार, तीन एक कम तीन, इसी तरह साठ, तीस का साठ में दो बार, दो एक कम दो, तीन और दो कितना हो गया पाँच बटा साठ, इसको उल्टा कर दो वापस साठ बटा पाँच, और साठ में पाँच का भाग जाता है बारह बार, यानी बारह मिनट के अंदर वो पूरे तालाब को भर देंगे। ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन अपना है कि कुछ आदमी मिलकर किसी काम को पचपन दिन में करते हैं। देखो आदमी कितने हैं, कुछ का मतलब हम आदमियों को मान लेते हैं एक्स, और कितने दिन में पूरा करते हैं ये पचपन दिन के अंदर। यदि उसी काम में छः आदमी और लग जाए, देखो छः आदमी और आ गए तो छः को जोड़ दो, अगर आते हैं तो जोड़ना, जाते हैं तो माइनस करना है, तब ग्यारह दिन पहले ही पूरा हो जाता है, मतलब पचपन दिन का ग्यारह दिन पहले क्या होता है चौवालीस दिन, ठीक है। तो चौवालीस दिन में वो काम पूरा हो जाता है। तो बताओ आरंभ में कितने आदमी लगे थे, यानी एक्स की वैल्यू क्या है। तो व्यक्ति और समय में हमेशा सीधा गुणा होता है, ठीक है। ये हो जाएगा अपने पास पचपन एक्स बराबर चौवालीस को एक्स से गुणा किया तो चौवालीस एक्स प्लस चौवालीस को अगर हम छः से गुणा करते हैं तो छः चौके चौबीस हासिल का दो, चौबीस और दो छब्बीस, दो सौ चौंसठ, ठीक है। एक्स एक्स एक तरफ कर दो, ये हो जाएगा अपने पास पचपन एक्स, इधर आएगा तो माइनस का चौवालीस एक्स बराबर दो सौ चौंसठ, ठीक है। और पचपन एक्स में से चौवालीस एक्स गया तो ग्यारह एक्स बराबर दो सौ चौंसठ, ग्यारह गुणा में कहाँ चला जाएगा बाद में, ठीक है। ग्यारह एक कम ग्यारह, ग्यारह दूना बाईस, चार बज गया ग्यारह चौक चौवालीस, यानी आरंभ में कितने व्यक्ति थे चौबीस। ऑप्शन नंबर डी अपना राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन अपना है कि तीन किलोग्राम चीनी से 25 ग्राम के कितने पैकेट बना सकते हैं, ठीक है। देखो यहाँ पर एक पैकेट का वजन कितना दे रखा है 25 ग्राम, तो अगर 25 ग्राम का एक पैकेट है तो बताओ तीन केजी के कितने पैकेट बनेंगे एक्स, ठीक है। ये केजी है, ये ग्राम है। अब देखो यहाँ पर इनको बदलना पड़ेगा, किलोग्राम को किस में चेंज करना पड़ेगा ग्राम के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर ऊपर तो 25 ग्राम है और नीचे तीन के जी है, तो यहाँ पर अगर हम तीन जीरो लगा देंगे, क्योंकि एक किलो में एक हज़ार ग्राम होता है तो तीन किलो में तीन हज़ार ग्राम, तो तीन हज़ार ग्राम के अंदर कितने पैकेट बनेंगे एक्स, हज़ार गुणा कर दो तो एक्स बराबर हो जाएगा तीन हज़ार बटा पच्चीस, ठीक है। जितनी बार जाता है भाग भाग दे दो, ठीक है। तो पच्चीस एक कम पच्चीस बच गया पाँच, पच्चीस दूना पचास, जीरो का जीरो, तो टोटल एक सौ बीस पैकेट बनाए जा सकते हैं। ऑप्शन नंबर डी अपना राइट आंसर होगा। फोर्थ पार्ट है अपना रीजनिंग का, और रीजनिंग का क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है कि किसी सांकेतिक भाषा में यस्टरडे को तिरपन छिहत्तर चौंतीस दो सौ पाँच लिखा जाता है तो उसी सांकेतिक भाषा में स्टार ये डे को कैसे लिखा जाएगा, ठीक है। देखो यहाँ पर ये जो वर्ड है यस्टरडे, इसी से मिलकर ये जो नीचे वर्ड है वो सेम बना हुआ है, ठीक है। तो कोड भी इसी में से मिलकर बनेंगे। देखो यहाँ पर अगर हम फर्स्ट में देखते हैं तो वाई का कोड है पाँच और यहाँ पर भी वाई का कोड पाँच है, ठीक है। तो यहाँ पर ई का कोड तीन है, एस का कोड सात है, ठीक है, टी का कोड छः है, ई का कोड तीन है। तो ये सेम हमें नीचे कोड लिखने हैं। तो देखो यहाँ पर एस का कोड क्या हो जाएगा, तो ऊपर देखो अगर एस तीसरे नंबर पर आ रहा है तो इधर तीसरे नंबर पर क्या आएगा सात, ठीक है। टी यहाँ पर देखो चौथे नंबर पर आ रहा है तो यहाँ चौथे नंबर पर क्या आएगा छः। ए यहाँ पर देखो सेकंड लास्ट है तो यहाँ सेकंड लास्ट में क्या है ज़ीरो, ठीक है। इसी तरह आर यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो लास्ट से चौथे नंबर पे आता है तो यहाँ लास्ट के चौथे नंबर पे क्या आएगा चार। इसी तरह ई वाई का कोड, ठीक है, वाई देखो लास्ट में है पाँच तो यहाँ पाँच लिखा जाएगा। इसी तरह ई का कोड देखो यहाँ पर ई सेकंड नंबर पे है और सेकंड नंबर पे कोड क्या है तीन। फिर डी का कोड देखते हैं तो डी का कोड होता है दो, ठीक है। यहाँ पर देखो डी थर्ड लास्ट है, थर्ड लास्ट पे क्या आ रहा है दो। इसी तरह अपने पास वाई का वापस अगर कोड लेते हैं तो वाई का कोड क्या हो जाएगा पाँच, ठीक है। और लास्ट में ई है तो ई का कोड हो जाएगा, देखो यहाँ पर ई का कोड क्या था तीन, तो यहाँ भी ई का कोड क्या होगा तीन, ठीक है। तो अपना आंसर क्या होगा छिहत्तर जीरो चार तिरपन दो सौ तिरपन, ऑप्शन नंबर छिहत्तर जीरो चार तिरपन दो सौ तिरपन, ए ऑप्शन अपना राइट आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन अपना कि निम्न में से कौन सा अक्षर समूह दिए गए क्रम को पूरा करेगा। एक सीरीज दे रखी है अपने पास, B A dash B dash double A B, फिर खाली स्थान दे रखा है ए, फिर खाली स्थान और बी, ठीक है, इस क्रम को पूरा करेगा। देखो इस टाइप के सवाल आए तो उसको कैसे करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर जितने भी वर्ड है जो खाली जगह छोड़ रखी है और जो दे रखे हैं उनको काउंट करना है, ठीक है। यहाँ पर देखो अगर हम काउंट करते हैं तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह, ठीक है, बारह टोटल इसके अंदर टोटल वर्ड आ रहे हैं, ठीक है। अब बारह के जो जोड़े बनते हैं वो ज़्यादातर संभावना है कि या तो तीन तीन के बनेंगे चार, और या फिर चार चार के तीन जोड़े बनेंगे, ठीक है। और अगर इनसे नहीं बना तो फिर छः छः के दो बना के देख लो, ठीक है। तो यहाँ पर देखो सबसे पहले हम अगर तीन तीन के बनाते हैं तो देखो तीन तीन के अंदर ये बन रहा है अपने पास एक जोड़ा, दूसरा ये बन गया, तीसरा ये और चौथा पीछे बचा, ठीक है। देखो यहाँ पर इसका पहला अल्फ़ाबेट बी है, इसका भी बी है, लेकिन इसका पहला अल्फ़ाबेट ए आ गया, ठीक है। तो इसका मतलब ये नहीं बनेगा तीन तीन से। अब देखो अगर हम चार चार से बनाते हैं तो ये अपने पास पहला जोड़ा है, दूसरा ये हो गया और तीसरा ये बचा, ठीक है। देखो यहाँ पर इसका लास्ट का वर्ड बी है, इसका भी बी है और इसका भी बी है, मतलब तीनों के अंदर लास्ट का वर्ड कॉमन क्या मिल रहा है, बी। तो फर्स्ट का जो तीनों में वर्ड आएगा वो क्या होगा, देखो यहाँ पर फर्स्ट का बी है तो यहाँ पर भी बी आएगा और यहाँ पर भी बी आएगा। इसी तरह सेकंड का अगर ए है तो यहाँ भी ए है, यहाँ भी ए है। थर्ड के अंदर देखो यहाँ पर ए है तो यहाँ पर भी ए होगा और यहाँ पर भी ए होगा। अब देखो हमने खाली जगह में क्या लिखा, ए बी बी ए, यानी ए डबल बी ए, जो अपना राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर डी अपना करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन अपना कि दिए गए विकल्पों में से क्रम को पूरा कीजिए। एक सीरीज दे रखी है A C F H dash M, तो यहाँ पर ये जो क्वेश्चन मार्क दे रखा है यहाँ पर क्या आएगा, देखो ए के बाद सी आ रहा है तो ये क्या कर रहा है, यहाँ पर दो प्लस कर रहा है, और सी के बाद एफ आ रहा है तो यहाँ पर ये तीन प्लस कर रहा है, फिर एफ के बाद एच आ रहा है तो यहाँ पर ये फिर दो प्लस कर रहा है, तो आगे क्या करेगा, ये तीन प्लस करेगा, और एच का तीन प्लस करते हैं तो एच का तीन प्लस क्या आता है, के, ठीक है। और के का वापस अगर हम दो प्लस करते हैं तो एम आता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये क्वेश्चन मार्क है यहाँ पर क्या आएगा, के। देखो यहाँ ऑप्शन नहीं दे रखा है तो इसका आंसर के राइट होगा। अगला क्वेश्चन अपना है कि निम्न में से नंबर या जोड़ी या समूह जो है वो दूसरों से अलग है, वो चुनना है हमें, ठीक है। देखो नंबरों की जोड़ी दे रखी है ग्यारह एक सौ पंद्रह, आठ छप्पन, दस नब्बे और नौ बहत्तर, ठीक है। इनमें से अलग क्या है वो हमें चुनना है। तो देखो यहाँ पर नौ का भाग बहत्तर में जाता है आठ बार, और दस का भाग नब्बे में जाता है नौ बार, आठ का भाग छप्पन में जाता है सात बार, लेकिन ग्यारह का भाग एक सौ पंद्रह में नहीं जाता है, तो ये जोड़ी अलग है। ऑप्शन नंबर ए अपना राइट आंसर होगा।
और लास्ट क्वेश्चन है आज का अपना, ये होमवर्क है आपके लिए कि दिए गए शब्दों में से मेल ना खाने वाले शब्द का कौन सा है, ठीक है। ऐसा शब्द चुनना है जो इन तीनों में से या चारों में से जो शब्द अलग है उसका चुनाव करना है। देखो यहाँ पर तीन सेम है और एक अलग है, और वो अलग चुनकर आप मेरे को कमेंट बॉक्स के अंदर बताएंगे कि चंद्रमा, बृहस्पति, मंगल और शुक्र, इन चारों में से अलग क्या है, ठीक है। इन चारों में से एक अलग होगा, वो आपको चुनकर मेरे को कमेंट में बताना है। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, नए चैनल पे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को शेयर करना। मिलते हैं किसी एक और नई वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।